सागर तो आप सभी ने देखा होगा बाहर से कितना उन्मुक्त और भीतर से कितना शान उसकी बलशाली लहरों को देखकर ऐसा लगता है कि मानों वो सब कुछ चूर-चूर कर देगी परंतु उसके गर्भ में ना जाने कितने अन्देखे अन्जान जीव पलते हैं उसके भीतर मोती मुक्ता जन्म लेता है सागर एक है परंतु उस सागर को लेकर के हमारी प्रकृती भिन्न भिन्न होती है कोई उसमें तैरता है तो कोई उसकी लहरों का आस्वादन करता है कोई उसमें अपने पाउ भिगोता है तो कोई उसके भीतर जाकर मोती मुक्ता बाहर ले आता है तो कोई टट पर बैठ कर सागर की लहरों को निहारता है कोई उसमें जीवन का आरंब देखता है तो कोई उसमें अपने जीवन का अंत देखता है सागर एक है परन्तु हमारी प्रकृति की अनुसार सागर की प्रकृति भी बदल जाती है इसी प्रकार जीवन है सब के लिए समा है परंतु उस जीवन में आपको प्रसनता देखनी है प्रसनता पानी है या आपको पाना है अफसाद ये आप पर निर्वर करता है